नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, HP LT TET 2022 की तैयारियां अगर आप कर रहे हैं तो ये वाला लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं 75 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो I hope कि आप सब लोग इस वीडियो को ज़रूर इंजॉय करेंगे। अगर करेंगे तो आप इसमें अपना जो राय है या फिर अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो कमेंट सेक्शन में जाकर हमें ज़रूर बताएं, हमें उससे ज़्यादा मोटिवेशन मिलती रहेगी। तो चलिए पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। यहाँ से पहले के जो 25 प्रश्न हैं उनको हम लास्ट में देखेंगे, वो जीके वाले हैं, उनको डायरेक्ट आप खुद भी देख सकते हैं, तो मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर हम थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखा है भाड़े का टट्टू मुहावरे का अर्थ क्या है। तो आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो आपका एलटी टेट की परीक्षा रहती है उसमें व्याकरण भी थोड़ा बहुत पूछा जाएगा। थोड़ा बहुत क्या, बहुत कई बार आप देखते हैं कि 40 के आसपास क्वेश्चन भी आ जाते हैं, कई बार आप देखते हैं कि 20 से 25 के बीच में आपके प्रश्न ये रहते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है इन प्रश्नों का। तो ये था पैसे लेकर काम करने वाला। तो जब भी आप मुहावरे लोकोक्तियाँ वगैरह करते हैं देखिए, तो एक चीज़ तो अपने माइंड में ज़रूर याद रखना है कि दो ऑप्शन तो आपके बिल्कुल उटपटांग से रहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर पैसे लूटने वाला, किराया न देने वाला, ये तो लग ही नहीं रहा कि ये होगा। तो सिंपल सा मतलब है कि जो पैसे लेकर काम करे वही आपका क्या होता है, भाड़े का टट्टू जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। नेक्स्ट है देखिए तत्सम शब्द बताइए। तो तत्सम और तद्भव शब्द इस ये बहुत बार पूछे जाते हैं, फिर शब्द के भेद पूछे जाते हैं, फिर शब्द युग्म आता है। तो शब्द वाला जो पोर्शन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ से शब्दों के भेद भी आपको पूछे जाते हैं कि व्युत्पत्ति के आधार पर कितने हैं, रूप के आधार पर कितने हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न भी आपको रहेगा। एंड तत्सम तद्भव इनको भी आपको देखना है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर जो चित्रकार है, तो यहाँ पर जो त्र त्रिशूल वाला जो आपका वर्ण दिखे किसी भी शब्द में, तो समझ लीजिए वहाँ पर आपका क्या है, वहाँ पर आपका तत्सम शब्द हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको क्ष दिखता है देखना तो ये तत्सम का रूप हो जाता है, ठीक है। तो चित्रकार ये भी तत्सम होगा, त्र जहाँ पर होगा वो भी आपका तत्सम रूप हो जाएगा। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तत्सम का मतलब होता है ऐसे जो शब्द हैं जो अंग्रेजी सॉरी जो आपका संस्कृत रही है उसके समान हैं, जो संस्कृत के ऐसे शब्द जो हिंदी में एज it is प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें ही तत्सम कहा जाता है। और बाद में जो विकसित हुए इस भाषा से, संस्कृत से, उन्हें हम तद्भव कहते हैं। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, कभी कभार ऐसा प्रश्न आपको पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर मित्र शब्द का बहुवचन क्या होगा। तो मित्र शब्द का जो बहुवचन होगा, देखिए ये मित्रगण, आसान आसान प्रश्न यहाँ पर रखे गए हैं और ऐसे ही इसी लेवल के प्रश्न आपको पूछे भी जाएंगे। अहंकार का पर्यायवाची नहीं है। तो शब्दों से रिलेटेड मैंने पहले ही आपको कहा देखना, शब्द की पहले तो शुरुआत करनी है कि शब्द के कितने भेद हैं, फिर आपको पता होना चाहिए कि शब्द कैसे बनता है, जो आपका वर्णों के सार्थक समूह को ही क्या कहा जाता है, एक निश्चित जो अर्थ भी प्रदान करे वही आपका क्या है, शब्द है। फिर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो शब्द हैं उसके बाद जो दूसरी चीज़ आती है उसमें जैसे अर्थ के आधार पर तीन चार भेद हैं उसके, है ना, उसको आपने याद रखना है। एंड साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि जो आपके शब्द वाले भेद चैप्टर के अंतर्गत ही क्या आएगा, जो आप आपका जो पर्यायवाची है, आपका जो विपरीतार्थक है, ठीक है, ये इसी के अंतर्गत ही आते हैं। देखना अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, ये भी ध्यान रखना है। शब्द युगम, जहां पर जोड़ा आपको दिखेगा और उसको आपने एक साथ लिखना है, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। तो यहाँ पर था ईर्ष्या देखना, जो इसका पर्यायवाची नहीं है, ईर्ष्या का मतलब जलन, ठीक है। विलोम शब्द का कौन सा युगम सही है, तो यहाँ पर विलोम देखना था आपको, सिंपल सा प्रश्न देखिए, प्रेम घृणा, सुलभ नीरस, सरस सरल, स्वतंत्र आजाद, तो विलोम यहाँ पर प्रेम और घृणा यही होगा, ठीक है। धूल का पर्यायवाची कौन सा है, तो यहाँ पर जो रेणु है ये क्या है, धूल का पर्यायवाची है, ठीक है। तो आसानी प्रश्न देखना, ये आपको किसी भी व्याकरण में किसी भी आ, कोई भी आपका ग्रामर होगा उसमें आपको ये प्रश्न सारे के सारे मिल जाएंगे। एंड मतलब एल टी टेट का ग्रामर जो है वो आप किसी भी ग्रामर से पढ़ सकते हैं, चाहे वो लूसेंट सामान्य हिंदी का हो, चाहे वो नौवीं दसवीं वालों को जो ग्रामर लगता है उससे भी आप पढ़ सकते हैं, मतलब कोई भी आप बुक ले सकते हैं। पुल्लिंग शब्द छांटिए, तो ये भी आपको एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है देखना। तो यहाँ पर देखिए चमक, जनता, संसद, ये तीनों क्या है, स्त्रीलिंग है, पापड़ जो आपका पुल्लिंग है। पढ़ना शब्द का भाववाचक रूप, तो संज्ञा से भी आपको जरूर प्रश्न पूछा जाएगा, संज्ञा के कितने भेद होते हैं, संज्ञा को भाववाचक में कैसे तब्दील करते हैं, जैसे कौन सा आपका जातिवाचक है, ये भी कई बार पूछा जाता है। तो दो संज्ञाएं बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जातिवाचक और भाववाचक। और कई बार ये आपको जो द्रव्यवाचक संज्ञा है उसके बारे में भी थोड़ा बहुत पूछा जाता है, तो ये याद रखना है आपने। पढ़ना शब्द का जो भाववाचक रूप होगा ये होगा पढ़ाई। विश्वास का विशेषण क्या है, तो ये हो जाएगा आपका विश्वस्त, ठीक है। आसान सा प्रश्न देखिए। उर्दू उपसर्ग युक्त जो शब्द है वो कौन सा है, तो देखिए ये कह रहा है कि उपसर्ग जो है हिंदी के कुछ अलग से रहते हैं, अपने उर्दू के कुछ अलग हैं, और वैसे ही आपके संस्कृत के कुछ अलग से हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर लिखा है कि उर्दू उपसर्ग युक्त शब्द कौन सा है, तो ये फिलहाल है। तो फिल क्या है, ये उर्दू का उपसर्ग है। उपसर्ग का मतलब होता है ऐसे शब्दांश जो शब्द से पहले जुड़कर जो है इसमें क्या है, जुड़ जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना यहाँ पर कौन सा है, फिल प्रत्यय है। तो ये किसका है, उर्दू का है। अभी जो है ये संस्कृत का है, निहत्था ये आपका हिंदी का है, एंड परास्त भी आपका संस्कृत का ही रहेगा, परा मतलब। फिर यहाँ पर देखिए ये है शब्द युगम। शब्द युगम में आपको दो शब्द सेम सेम रहते हैं, लेकिन उनके अर्थ जो थोड़े से परिवर्तित होते हैं। वैसे उच्चारण के आधार पर देखें तो कहीं ना कहीं तरणी और तरणी जो है दोनों सेम सेम ही लग रहे हैं। देखिए फिर सिर्फ एक मात्रा का अंतर है, और यही मात्रा आपको क्या रखनी है याद, इसका मतलब है यहाँ पर नौका और सूर्य देखना। जो न में बड़ी की मात्रा लगी है तो समझ लीजिए कि यहाँ पर नौका होगा, अगर तरणी होगा तो ये क्या हो जाएगा आपका सूर्य हो जाएगा। इस चीज़ को भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट आता है समुद्र में लगने वाली आग के लिए एक शब्द क्या कहते हैं, तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि इसे बड़वानल कहते हैं। बहुत सारे लोगों ने दावानल कर दिया था। दावानल का मतलब होता है जंगल में लगने वाली आग, एंड जठराग्नि का मतलब होता है पेट में लगने वाली आग, कामाग्नि मतलब जो काम वासना वाली जो आग है, ठीक है, इसको आपने याद रख लेना है। आंखों में समाना मुहावरे का अर्थ तो ये था अच्छा लगना, आसान सा प्रश्न था ये भी।
सस्ता खरीदा हुआ कपड़ा कम चलता है, वाक्य किस प्रकार का है? तो ये वाक्य जो आपका मिश्र वाक्य है, यहाँ पर सिंपल सा आपको याद रखना है। देखिए सरल वाक्य में क्या चीज़ होती है, सरल वाक्य में एक ही कर्ता और एक ही क्रिया रहेगी, जैसे राम गाना गाता है, ठीक है, एक ही चीज़ है उसकी। संदेहवाचक शायद आज वर्षा होगी, ठीक है, ये क्या है, संदेहवाचक है। जैसे संयुक्त है, संयुक्त वाक्य में क्या रहता है कि आपके एक या दो या उससे भी अधिक वाक्य रहते हैं, लेकिन वो सारे के सारे वाक्य क्या होते हैं, अपने आप में पूर्ण होते हैं। जैसे श्याम ने दूध पिया और उसके बाद वह सोने चला गया, ठीक है, तो दोनों वाक्य देखिए दोनों अपने आप में पूर्ण हैं। लेकिन यहाँ पर सस्ता खरीदा हुआ कपड़ा, वैसे तो एक चीज यहाँ तक सीमित है, ठीक है, कम चलता है। देखिए अभी अगर हम पहले बोलें कि सस्ता खरीदा हुआ कपड़ा, इतना ही हम बोलते हैं सस्ता खरीदा हुआ कपड़ा, तो अभी हमारे पास कोई एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा है कि वो कहना क्या चाह रहा है। लेकिन दूसरी चीज़ जब हम पूरा वाक्य पढ़ ले पढ़ लेंगे तब हमें चल, पता चलेगा कि वाक्य जो है पूर्ण हो गया है। एक वाक्य जो दूसरे वाक्य पर जहां पर आश्रित हो उसे ही क्या कहा जाता है, मिश्र वाक्य कहा जाता है। एक और एग्जाम्पल हम इसका देख लेते हैं। उसने मुझसे कहा, अभी देखिए ये वाक्य जो है डिपेंड पूरा का पूरा किस पर रहेगा, जो मैं इसके बाद कहूंगा। उसने मुझसे कहा कि हम घूमने चलेंगे, तो देखिए मैंने इसमें आगे वाला जो वाक्य कहा सेकंड, ठीक है, ये क्या है, ये पहली जो लाइन है ये दूसरे वाक्य पर पूरी तरह से निर्भर है। ये है मिश्र वाक्य का रूप, जहां पर आपके जो है दो वाक्य, पहला उपवाक्य जो है दूसरे वाक्य पर क्या रहता है, आश्रित रहता है, उसे ही मिश्र वाक्य कहा जाता है। ये बहुत सिंपल सा है देखना, कई बार आप जो है इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अंग्रेजी में प्रयुक्त जो डैश का हिंदी रूप क्या है। तो देखिए आपको जो प्रतीक हैं, जो चिन्ह हैं, यहां से कई बार प्रश्न पूछा जाता है देखना, तो ये ध्यान रखना है आपको, अल्प विराम कौन सा है, अर्ध विराम कौन सा है, पूर्ण विराम कौन सा है, इनको पहचान आपको जरूर रखनी है। तो यहां पर प्रश्न है देखिए कि निर्देशक चिन्ह, देखिए निर्देशक थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, योजक थोड़ा सा छोटा हो जाएगा जो माता और पिता के बीच में लगेगा, ठीक है। विवरणात्मक जो चिन्ह रहता है वो आपको यहाँ पर सिंपली इस तरीके से याद रखना है, ठीक है। एंड उद्धरण चिन्ह ये आपको कॉमा, जो इन्वर्टेड कॉमा वाला है, ये आपका ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान में थोड़ा सा रख लीजिए। एंड ये आपका अर्धविराम है, जहां पर ऊपर एक कॉमा, ये एक फुल स्टॉप रहेगा, नीचे कॉमा रहेगा, अल्प विराम आपका सिंपली कॉमा हो जाता है, इसको भी आपने याद रखना है। ये साइन ऑफ एक्सक्लेमेटरी जिसको हम विस्मयादिबोधक चिन्ह कहते हैं, ये आपका पूर्ण विराम है। और इसके बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि पूर्ण विराम एकमात्र ऐसा चिन्ह है जो अंग्रेजी से भिन्न लगता है, ठीक है। अंग्रेजी में फुल स्टॉप होता है, लेकिन यहाँ पर इसका ये खड़ी पाई के तौर पर हम इसको लेते हैं, लेकिन बाकी जो चिन्ह है वो एज it is वैसे ही रहते हैं दूसरी भाषा में भी। नेक्स्ट है सिंपल सा प्रश्न, कारक के कितने भेद हैं, तो ये आप सब लोग जानते हैं। क्रिया के मूल में क्या होता है, तो क्रिया के मूल में रहती है धातु। धातु में कौन सा प्रत्यय लगता है क्रिया बनाने के लिए, ना प्रत्यय लग जाता है। जैसे खेल धातु, ना प्रत्यय लग गया, खेलना, क्रिया बन गई, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। चल धातु में ना प्रत्यय जोड़ देंगे, चलना हो जाएगा, ठीक है। उठ धातु में ना प्रत्यय लग जाएगा, उठना, ठीक है। पढ़ धातु में ना हो जाएगा, पढ़ना। इस तरीके से आपको याद रखना है कि धातु में जब ना प्रत्यय जुड़ जाएगा तब क्या बन जाएगा, आपका क्रिया बन जाएगा। ये चीज भी याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए बहुवचन में परिवर्तित होने वाला जो शब्द है वो कौन सा है। देखिए कोई को अगर हम बहुवचन में देखेंगे तो बहुवचन ही कोई ही रहेगा, आपका भी आप में ही तब्दील होता है, कुछ को भी कुछ में भी, लेकिन वह का क्या हो जाता है, वे हो जाता है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है आपको, देखना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। रसोई घर में कौन सा समास है, तो यहाँ पर सिंपल सी चीज़ आपको याद रखनी है, रसोई घर में जो समास रहेगा ये रहेगा अव्ययी भाव, सॉरी तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास जिसके बीच में क्या लगे आपका विग्रह करने पर, जहां पर आपको जो भी ये कारक चिन्ह मिलते हैं इसको ही हम क्या कहते हैं, तत्पुरुष समास कहते हैं। एंड आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसमें जो आपका दूसरा पद जो है वो प्रधान रहता है। कई बार आपको पद की प्रधानता के आधार पर भी जो समास है उनके भेदों को पूछा जाता है। जैसे प्रथम पद अगर प्रधान हो तो अव्ययी भाव समास, एंड द्वितीय पद अगर प्रधान हो तो यहाँ पर तत्पुरुष समास, और अगर यहाँ पर आपको ध्यान रखना है दोनों ही पद प्रधान हो जाते हैं तो द्वंद्व समास हो जाता है, लेकिन कोई भी पद अगर प्रधान ना हो और तीसरा पद वहां पर प्रधान हो तो बहुव्रीहि समास हो जाएगा। इस तरीके से भी आपको याद रखना है इन चीज़ों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, साक्षात संकेतित अर्थ का बोध कराने वाले व्यापार को कहा जाता है। तो ये आपकी अभिधा शब्द शक्ति आती है, जिसमें सिंपली आपको डायरेक्ट जो चीज़ कही जाती है उसको ही हम क्या कहते हैं, अभिधा शब्द शक्ति कहा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। शुद्ध शब्द इनमें से कौन सा है, तो यहाँ पर निरोग जो शब्द है देखना ये शुद्ध है, इसको आपने याद रख लेना है निरोग। हालांकि इस तरीके से भी आप देखते हैं इसका संधि ऐसे हो जाएगा, लेकिन जब हम इसको पूरा लिखेंगे तो ये मात्रा तब्दील हो जाती है। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। और इस तरीके से ये जो आपका सही हो जाना था। बहुत सारे लोगों ने राजनीतिक को सही बोला है, लेकिन राजनीतिक नहीं राजनैतिक होता है, ये चीज़ भी ध्यान रखना है। संन्यास देखिए ये कई बार आपको पूछा जाता है, देखना स के ऊपर बिंदी होनी चाहिए थी जो अनुस्वार है, तब आपका ये संन्यासी ठीक हो जाता है। देखना संन्यासी शब्द बहुत बार पूछा जाता है, तो इसलिए इसको आपने ठीक कर लेना है। स्वाभाविक किस तरीके से लिखा जाता है, तो स्वाभाविक, स्वा व के व में आल की मात्रा हो जाएगी, स्वाभाविक। यहाँ पर नेक्स्ट है देखिए आपका संधि से प्रश्न रखा गया है, नद्यागम, नदी प्लस आगम। ठीक है, ई के बाद आ हो जाए तो उसका क्या हो जाएगा, या, या, ठीक है, या, यहाँ पर नद्या। लेकिन बहुत सारे लोगों ने सिंपली ऐसे भी याद होगा कि बीच में आ की मात्रा लगी है तो ये इसमें क्या हो जाएगा, दीर्घ संधि हो जाएगी, तो दीर्घ नहीं होगा यहाँ पर, नद्यागम मतलब नदी प्लस आगम। ठीक है, इस तरीके से याद रखना था देखिए। लेकिन हम जो है इस तरीके से भी तो इसको लिख सकते थे, ऐसे भी लिख सकते थे ना। तो हम यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि य से पहले व से पहले यदि अर्धवर्ण हो तो आपका क्या हो जाता है, यण संधि हो जाता है। तो यहाँ पर द्य में क्या है, द्य में आपका ये वाला आधा द और य छुपा हुआ है, तो इसलिए आप जो है नद्यागम इस तरीके से भी लिख सकते थे। यहाँ पर आपको यही चीज़ ध्यान रखनी थी, इस आधार पर यहाँ पर क्या हो गई, यण संधि हो गई। इसका संधि विच्छेद करना आपको था और आप डायरेक्टली इसका आंसर निकाल सकते थे। धड़ाधड़ में कौन सा समास है, तो यहाँ पर देखिए अव्ययी भाव समास इसमें हो जाएगा। जो अव्ययी भाव समास है वो इसमें हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, जहां पर भी सेम शब्द आपको दिखे, जैसे धीरे धीरे, ठीक है, जैसे दनादन, है ना, इसमें भी क्या हो जाएगा, धड़ाधड़, ठीक है। ये ऐसे शब्द हैं, इसमें आपको याद रखना है जहां पर भी रेपिटेशन हो, समझ लीजिए कि वहां पर आपका अव्ययीभाव समास जो है होगा। लेकिन बहुत सारे लोग जो कई बार इसमें द्विगु समास भी कर लेते हैं, देखना, तो वो चीज़ ध्यान रखना है। योजक इसमें भले ही लगा है, लेकिन द्वंद्व समास में क्या हो जाएगा, द्वंद्व समास में आपको ये ध्यान रखना है कि सिंपली योजक चिन्ह से नहीं कह सकते हम कि ये द्वंद्व है, लेकिन यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि द्वंद्व में क्या होना चाहिए, दोनों में उल्टा होना चाहिए, तब जो है आपका द्वंद्व होगा, है ना। हालांकि बहुत सारे ऐसे भी शब्द हैं जिसमें द्वंद्व समास होता है, लेकिन वहां पर आपका क्या रहेगा, योजक चिन्ह भी नहीं होता है, ठीक है, जैसे देवासुर वगैरह वगैरह रहे हैं, है ना, ये भी याद रखना है। मैं, तू, जो, सो, कोई, कुछ, आप इत्यादि, ये जो क्या है, ये सर्वनाम है। देखना सर्वनाम के कितने भेद हैं ये भी आपको याद रखना। कई बार ये वाला प्रश्न भी पूछा जाता है, तो इसको आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करते हैं। एंड टोटल, जैसे ये मैं, जो, तू, सो जो है, इनकी कितनी संख्या है ये भी आप मुझे ज़रूर बताइए कि टोटल ये कितनी मिलती है। चलिए देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करते हैं। नेक्स्ट आता है निपात के कितने भेद हैं, तो निपात के नौ भेद होते हैं। देखना जो शब्द रहते हैं आपके निपात, इनको भी आप एक बार ज़रूर देखें कि निपात कौन कौन से रहते हैं, कौन सा उसमें निषेधात्मक है, कौन सा उसमें स्वीकार्यार्थक है, कौन सा आदरबोधक है, ठीक है, ये आपको देखने हैं एक बार से। निपात के कितने भेद हैं, नौ भेद हैं। भारत दुर्दशा का रूप क्या है, ये अब आपका लिटरेचर वाला पोर्शन देखिए, इसको थोड़ा सा आपने आराम से देखना है। भारत दुर्दशा का रूप ये हम सब लोग जानते हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र के जितने भी नाटक रहे हैं उनका जो आपको याद क्या रखना है, उनका प्रकार ही आपको याद रखना है। तो यहाँ पर रासक या नाट्य रासक या लास्य रूपक के अंतर्गत ये आता है। देखिए एक चीज़ और ध्यान रखनी है, रूपक के कितने भेद हैं, ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है। देखना रूपक के दस भेद हैं एंड उपरूपक के कितने भेद हैं, उपरूपक के आपको याद रखना है कि अठारह भेद हैं और उन्हीं अठारह भेदों में से एक भेद जो है ये आपका उप रासक का आता है, इसे हम लास्य रूपक भी कहते हैं। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, लास्य रूपक, ठीक है, याद रखना है इसको देखना। एंड साथ ही साथ भाण जो है इसको हम एक पात्रीय नाटक कहते हैं, जिस नाटक में एक ही पात्र रहता है वही सभी पात्रों के जो डायलॉग्स वगैरह हैं उनको कहता है, तो उसको हम भाण का नाम देंगे। प्रहसन जो आपकी हास्य और व्यंग्यात्मक जो रचना रहती है उसको हम प्रहसनात्मक कृति कहते हैं। प्रहसनात्मक अगर कृति की बात करें तो भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रहसनात्मक कृति कौन सी रहेगी, तो उनकी जो प्रहसनात्मक कृति रहेगी देखना वो है आपकी वैदिकी हिंसा, हिंसा न भवति और अंधेर नगरी, ठीक है, इसको याद रखना है। भाण जो इनकी रचना है विषस्य विषमौषधम एक नाटक इनका रहा, वो इनका भाण है, है ना, तो ये आपने थोड़ा सा याद रख लेना है। पौराणिक नाटक इनका भारत जननी है, उसको भी आप एक बार जरूर याद रखें। एंड साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है इनका जो सबसे प्रसिद्ध नाटक रहता है देखना, जो अनुदित नाटक रहा है वो रहा है विद्या सुंदर और दुर्लभ बंधु, ठीक है। विद्या सुंदर जो है संस्कृत के चौर पंचाशिका का अनुवाद है एंड जब की जो दुर्लभ बंधु है ये जो आपका विलियम शेक्सपियर है उनका उनके एक नाटक का इन्होंने अनुवाद किया है, ठीक है, तो ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रसाद का अंतिम नाटक कौन सा है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है ध्रुव स्वामिनी इनका अंतिम नाटक है और सज्जन इनका पहला नाटक था। ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है देखना, ध्रुव स्वामिनी 1933 में इन्होंने इसको लिखा था, ये बात आपको याद रख लेनी है। प्रसिद्ध कार्नेलिया का गीत किस नाटक से है? तो ये चंद्रगुप्त नाटक से था, प्रसिद्ध जो कार्नेलिया का गीत रहा है। ध्यान रखना, इसके बारे में भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, देखना कि कार्नेलिया का गीत जहाँ पर अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा, की वाली पंक्तियाँ इसकी हैं। भारत दुर्दशा की जो पंक्तियाँ हैं वो आपको याद रखनी है। आबहूँ रोबहूँ मिलूँ सब भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा देखी ना जाए, ये वाली पंक्ति भी बड़ी इंपॉर्टेंट है इसकी, इसको भी आप जरूर पढ़ के जाइए। जैसे एक और पंक्ति आती है इसकी, अंग्रेज राज सुख साज से सब भारी, पैधन विदेश चली जाती है अति खबारी। तो भारत भारती ये नाटक रीति नहीं है देखना, इसको निबंधात्मक काव्य के तौर पर हम रखते हैं, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। इसकी सबसे प्रमुख पंक्तियां हैं, हम कौन थे, क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी, आओ मिलकर विचारें आज ये समस्याएं सभी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पंक्तियां हैं ये जो भारत भारतीय रचना रही है मैथिली शरण गुप्त की, इसके बारे में भी आप याद रखें। 1912 की ये रचना है, बहुत ही प्रसिद्ध रचना है एंड इसी के चलते इन्हें जो है राष्ट्रकवि की ये उपाधि भी प्रदान की गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आपका करबला नाटक के रचनाकार कौन है, इसको भी आपने याद रख लेना है। करबला के जो नाटककार हैं देखना ये है आपके प्रेमचंद। प्रेमचंद ने तीन नाटक लिखे थे, कौन कौन नाटक थे इसके अलावा दो, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइए। इसके अलावा पांडे बेचन शर्मा उग्र, हालांकि ये इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण है नहीं, लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो आपके प्रसाद युगीन नाटककारों के अंतर्गत आएंगे, हरिकृष्ण प्रेमी, रक्षाबंधन वगैरह इनके कुछ एक इंपॉर्टेंट कृतियां हैं। लक्ष्मी नारायण मिश्र, लक्ष्मी नारायण लाल एंड लक्ष्मीकांत वर्मा, इन तीनों के बारे में आपको थोड़ा सा देखना है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इनमें से कौन सा रहेगा, लक्ष्मी नारायण मिश्र और लक्ष्मी नारायण लाल, उनके नाटकों को आपने एक बार जरूर देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर जो सही क्रम वाला, देखिए ऐसे प्रश्न आपको जरूर पूछे जाएंगे बीच बीच में, तो इनको भी साथ साथ में याद रखना है। एंड यहाँ पर कोणार्क है, देखिए सबसे पहले 1951 में था, डॉक्टर उन्नीस सौ उनसठ में, आधे अधूरे उन्नीस सौ उनहत्तर और हानुश 1977 के आसपास की रचना रही है। ये ध्यान रखना है आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाटक हैं ये जितने भी यहाँ पर रखे गए हैं। कोणार्क जो है ये किसका है, ये रहेगा आपका जगदीश चंद्र माथुर का, डॉक्टर आपका विष्णु प्रभाकर का है, आधे अधूरे मोहन राकेश का, एंड हानुश जो है ये भीष्म साहनी की कृति रहेगी, इसको भी आपने याद रख लेना है। कोणार्क से ध्यान रखना है देखना जो आपका जगदीश चंद्र माथुर, कई बार यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है जगदीश चंद्र और जगदीश चंद्र माथुर, तो ये दो हैं। जगदीश चंद्र ने दलित उपन्यास लिखे थे, जगदीश चंद्र माथुर ने ऐतिहासिक नाटकों की रचना की है। इसके अलावा इनका बहुत प्रसिद्ध नाटक है देखना पहला राजा, उसको भी आप याद रखें। उत्तर प्रियदर्शी किसकी रचना है, तो ये अज्ञेय की रचना है, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है, इसको भी याद रखना है उत्तर प्रियदर्शी। एंड साथ ही साथ ये याद रखना है किस प्रकार की रचना है, तो ये इनकी गीति नाट्य है, गीति नाटक है इनका ये, इसके इसको भी ध्यान रखें। पंत का अगर गीति नाटक पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है रजत शिखर और शिल्पी। दुष्यंत कुमार एक कंठ विषपाई इनकी रचना है देखना। भारत भूषण अग्रवाल, तो इन्होंने लिखा था आपका जो इनकी एक रचना थी अग्निलीक, उसको भी आपने याद रखना। ये सारे के सारे क्या है, इनके गीति नाट्य रहे हैं। भाग्यवती उपन्यास का रचना वर्ष क्या है, तो ये अठारह सौ सतहत्तर था। और भाग्यवती उपन्यास के रचनाकार कौन है, ये हैं श्रद्धाराम फिलौरी। इसको भी आपने याद रखना, देखना, यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है जो आपका प्रारंभिक उपन्यास रहे हैं। अगर हम बात करें 1870 की, तो इसमें देवरानी जेठानी की कहानी उपन्यास था जो पंडित गौरीदत्त का उपन्यास रहा है और डॉक्टर गोपाल राय ने इसे हिंदी का पहला उपन्यास माना है। और यह जो रचना काल की दृष्टि से हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है, जो आपका 1870 में लिखा था देवरानी जेठानी की कहानी। अठारह सौ बयासी में सबसे महत्वपूर्ण उपन्यास आया परीक्षा गुरु, उसके बारे में ज़रूर आप याद रखें, ये भी आपको कई बार पूछा जा सकता है, देखना, इसको आपने ध्यान रख लेना है परीक्षा गुरु के बारे में पूछा जाता है, ये वाला प्रश्न भी देखना, इसको याद रख लीजिए आप अठारह सौ बयासी। एंड ये किसका उपन्यास है, इसको आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है देखना। एंड ये अंग्रेजी ढंग का पहला मौलिक उपन्यास इसने किसको कहा था, ये प्रश्न भी आपको देखना है खुद से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चित्रलेखा व टेढ़े मेढ़े रास्ते उपन्यासों के लेखक कौन है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है भगवती चरण वर्मा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना भगवती चरण वर्मा। इसके अलावा इन्होंने भूले बिसरे चित्र, जिस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, वो एक और इंपॉर्टेंट इनकी कृति रही है उपन्यासात्मक, उसको भी आप साथ साथ में याद रखें। एंड दूसरा प्रश्न यहाँ पर है रांगे राघव। रांगे राघव से भी कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं। मुर्दों का टीला इन्होंने लिखा था, जो मोहनजोदड़ो की सभ्यता पर आधारित है। एंड साथ ही साथ आपको ये याद रखना है कि जो आपका इनका एक और भी उपन्यास था कब तक पुकारूं, ठीक है, उसको भी आपने जरूर याद रखना है। चतुर्सेनी शास्त्री, अमर अभिलाषा, हृदय के प्रयास, हृदय की परख, वैशाली की नगरवधु इत्यादि इनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं, उनको आप एक बार जरूर देखें। राहुल सांकृत्यायन, ठीक है, जो ये सिंह सेनापति वगैरह वगैरह इनकी कुछ रचनाएं हैं, उनको भी आप एक बार देखना, ठीक है। मैला आंचल में किस क्षेत्र की कथा है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है पूर्णिया जिले के जो मीरीगंज गांव की कथा जो है इसमें बताई गई है, है ना। इंपॉर्टेंट उपन्यास है देखना। एंड जितने भी यहाँ पर मैंने ये क्षेत्र लिखे हैं इनको भी आप एक बार ज़रूर देखें। जैसे पूर्णिया के परानपुर गांव की कथा है, ये किसमें है, ये इन्हीं के एक उपन्यास है, चलिए ये आपने अब खुद से देख लेना है। गाजीपुर जिले के गंगोली गांव की कथा, ये भी बहुत बार पेपर में पूछा गया है। एंड शिवपालगंज की ज़िंदगी के यथार्थ चित्रण, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं। ये मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ये बहुत आ, आ, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनके लिए आप थोड़ा सा कसरत कीजिए अपने दिमाग की, और अगर किसी को ये पता है तो आप एक बार इन्हें भी कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। बहुत ही आसान सा प्रश्न है देखना, ये बार बार पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए इनको मैं यहाँ पर ज़्यादा आपको नहीं बताऊंगा। जिंदा मुहावरे उपन्यास किसका है, तो ये नासिरा शर्मा लेखिका रही है, देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीकरे की मंगनी इनका एक बहुत महत्वपूर्ण उपन्यास है, उसको भी आप साथ साथ में लिख लें, नासिरा शर्मा का। प्रभा खेतान ये भी एक इंपॉर्टेंट राइटर हैं, ठीक है, इससे भी आपको उप, इनके उपन्यासों को भी पूछा जाता है, जैसे पीली आंधी, छिन्नमस्ता, ठीक है, आओ पेपे घर चलें, ये इनके कुछ उपन्यास रहे हैं। शिवानी शर्मा, ये शिवानी हालांकि इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम नहीं है शिवानी और क्षिति शर्मा का, लेकिन आपने थोड़ा बहुत इनको फिर भी देख लेना है कि इनकी कौन कौन सी प्रसिद्ध कृतियाँ रही हैं। नेक्स्ट आता है देखिए उपन्यास से संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। यहाँ पर जालपा और जो रामनाथ रहे प्रेमचंद के किस उपन्यास के ये पात्र हैं, ये यहाँ पर पूछा गया है, तो आपको थोड़ा सा इनका भी ध्यान रखना है।
पात्रों का। पात्र देखिए आपको जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रचनाकार रहे हैं, ठीक है, उन्हीं के नाटकों के, उन्हीं के कहानियों के या उन्हीं के ही उपन्यासों के पात्रों के बारे में देखना है। समस्त उपन्यासकार या उनके उपन्यासों को पढ़ने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। मेन मेन चीज़ें ही आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर गबन का है देखना, जालपा और रामनाथ, ठीक है। तो गबन में क्या चीज़ है ये भी आपको याद रखना है कि जो मध्यवर्गीय परिवार में स्त्रियों की जो आभूषण प्रियता है उसको इसमें दिखाया गया है। गोदान आप सब लोग जानते हैं, होरी, गोबर, झुनिया वगैरह वगैरह ये नाम इसमें रहेंगे, ठीक है। तो ये देख लेना आपने, सेवा सदन में हरिप्रसन्न वगैरह रहेगा। एंड रंगभूमि इसमें आपको सिंपल याद रखना है जो आपका ये सूरदास था इसमें, ठीक है, या ये जो मुख्य पात्र था। एक टोकरी भर मिट्टी की सुविधा की रचना है, तो ये माधवराव सप्रे की कहानी है, देखना, माधवराव सप्रे, ठीक है, इसको याद रख लीजिए आप, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट कहानी है, देखना, ध्यान रख लेना है। कहानियों से भी प्रश्न पूछा जाता है। कहानी जो है इसकी शुरुआत किस युग से हुई थी, ये वाला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो कहानियों की शुरुआत उन्नीस सौ से हुई थी। उन्नीस सौ में कौन सी प्रसिद्ध कहानी आई थी जिससे हम शुरुआत मानते हैं, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर जो कहानी आंदोलन है, यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछे जाते हैं। देखना जितने भी आपके आंदोलन रहे हैं कहानी से संबंधित, चाहे वो नई कहानी हो, चाहे वो सहज कहानी हो, चाहे वो आपकी सक्रिय कहानी हो, यहाँ से आपको जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रख लेनी है। सचेतन कहानी थी महीप सिंह की, राजेंद्र यादव, कमलेश्वर और एक नाम इनके साथ आता है मोहन राकेश। इन्होंने एक आंदोलन चलाया था, वो कौन सा था इसके बारे में आप देखिए, है ना। एंड इसके अलावा सचेतन कहानी महीप सिंह की हो गई, कमलेश्वर ने खुद एक आंदोलन चलाया अलग से, वो था समानांतर कहानी। एंड साथ ही साथ राकेश वत्स थे, उन्होंने सक्रिय कहानी लिखी है। बाकी इन तीनों ने मिलकर कौन सा आंदोलन चलाया ये आप मुझे बता सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना ये। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मांस का दरिया और खोई हुई दिशाएं किसके कहानी संग्रह हैं? तो ये है कमलेश्वर के कहानी संग्रह। निर्मल वर्मा इनके बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, जैसे कवि और काला पानी जिस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, है ना। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है परिंदे, जो इनकी बहुत ही फेमस रचना रही है, है ना, इसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखें, इंपॉर्टेंट है। परिंदे इनकी कहानी भी रही है देखना, जो लंबी कहानियों के अंतर्गत आती है। अब्दुल बिस्मिल्लाह, रैन बसेरा, अतिथि देवो भव वगैरह वगैरह, ठीक है। अमरकांत, जिंदगी और जोंक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दोपहर का भोजन इनकी कहानी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर निबंध से रखा गया है, आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक कौन है? तो ये सर, ये जो आपके सरदार पूर्ण सिंह या इन्हें अध्यापक पूर्ण सिंह के नाम से भी जाना जाता है, ये दोनों नाम इन्हीं के ही हैं देखना, इसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखें। इसके अलावा इन्होंने अन्य रचनाएं भी रची हैं देखना, जैसे सबसे इंपॉर्टेंट कृति जो आ, मेरा फेवरेट इनका जो निबंध है वो था सच्ची वीरता, उसको भी आपने याद रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इनका ये निबंध रहा है, है ना। एंड मजदूरी और प्रेम ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे महत्वपूर्ण है अध्यापक पूर्ण सिंह। और ये द्विवेदी युगीन जो आपके निबंधकार रहे हैं ये भी आपको याद रखना है, द्विवेदी युग के निबंधकार हैं ये देखना। बाल मुकुंद गुप्त भी द्विवेदी युग में ही आएंगे, महावीर प्रसाद द्विवेदी तो खैर उसी में ही थे। जितने भी नाम हैं द्विवेदी युगीन निबंधकारों के ही रहेंगे।
महावीर प्रसाद द्विवेदी की सबसे इंपॉर्टेंट रचना है देखना संपत्ति शास्त्र, उसको आपने याद रखना है। और इनके निबंधों को बातों का संग्रह कहा था जो आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उन्होंने, ठीक है। ये वाला प्रश्न भी हो सकता है पूछा जाए, इसको याद रख लेना है। चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी कछुआ धर्म और मारे सी मोही कुठाव ये वाला था। एंड बाल मुकुंद गुप्त शिव शंभू के चिट्ठे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वो कृति है देखना, उसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखें। ठलुआ क्लब निबंध किसका है, तो ये बाबू गुलाब राय का निबंध रहा है, इसको भी आपने याद रख लेना है। बाकी जितने भी निबंधकार हैं ये बाद के हैं, इनको आप एक बार ज़रूर देख लें। चतुरसेन शास्त्री, अंतस्थल तरलाग्नि वगैरह जो इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं रही हैं उनको आप एक बार ज़रूर देखना। माखनलाल चतुर्वेदी, इनकी सबसे एक प्रसिद्ध रचना थी समय के पाँव, ठीक है, उसको याद रख लीजिए। कौन सा निबंध जो है हरिशंकर परसाई का नहीं है? हरिशंकर परसाई, पहली चीज़ तो आपको ये याद रखना है, ये एक आपके व्यंग्यकार के रूप में फेमस हुए हैं। व्यंग्य व्यंग्य जो निबंध हैं इन्होंने लिखे थे सबसे ज़्यादा और सबसे प्रसिद्धि इन्हें व्यंग्य लेखन के लिए ही मिली है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर ये लिखते हैं देखिए कि कौन सी इनकी रचना नहीं है, तो यहाँ पर शिकायत मुझे भी है, भूत के पाँव पीछे, सदाचार की ताबीज, हम भ्रष्टन के भ्रष्ट हमारे, ये इनकी नहीं थी, बल्कि जो आपके इलाचंद्र जो नहीं, इलाचंद्र जोशी नहीं, I think Ramesh Chandra Shah, इसको आपने एक बार ज़रूर देख लेना है। अभी शायद सॉरी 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 शरद जोशी, ये मेरे ध्यान से निकल गया था, इसको आप एक बार सही तरीके से लिख लीजिए, इनकी ये रहेगी हम भ्रष्टन के भ्रष्ट हमारे। इसके अलावा इसने एक और महत्वपूर्ण रचना लिखी थी देखना, जीप पर सवार इलियाँ, ये भी कई बार पूछा गया है पेपर में, तो इसको भी आप एक बार ज़रूर ध्यान से देख लीजिए कि कौन सी रचना किसकी रही। हरिशंकर परसाई ने इसके अलावा आवारा भीड़ के खतर खतरे लिखे थे, तुलसीदास चंदन घी से, वैष्णव की फिसलन, ये भी इसकी इंपॉर्टेंट रचनाएं देखना, उनको आप एक बार ज़रूर याद रख लेना, वहाँ से भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। जैसे प्रेमचंद के पटे जूते भी थी इनकी एक रचना। नया साहित्य नए प्रश्न, ये किसकी रचना है, तो ये आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, बहुत ही इंपॉर्टेंट इनका ये आ, ये निबंधात्मक रचना रही है। हालांकि इसको समीक्षात्मक निबंधों के अंतर्गत भी हम रखते हैं, तो ये चीज़ भी आपने याद रख लेनी है। नामवर सिंह, नामवर सिंह ने भी बहुत कुछ लिखा है देखना, एंड यहाँ से भी आपको कुछ कुछ चीज़ें याद रख लेनी है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनके बहुत ज़्यादा निबंध हैं जो चिंतामणि भाग में संकलित हुए हैं। रामविलास शर्मा भी आपके निबंधात्मक रचनाकारों में आते हैं, ठीक है, जो आपके इन्होंने भी जो वैसे तो प्रगतिवादी ये रहे हैं, जैसे प्रगति और परंपरा है, ठीक है, एंड जो और भी इनकी रचना रही, प्रगतिशील साहित्य की समस्याएं रही, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण शीर्षक से इन्होंने लिखा था, बहुत कुछ इन्होंने लिखा है देखना, बहुत ज़्यादा निबंध इनके रहे हैं, तो कई बार वो भी पूछे जाते हैं, तो थोड़ा सा आपने देखना इनको भी। यहाँ पर प्रश्न लिखा गया है कि कौन सा मार्क्सवादी समीक्षक नहीं है, तो नामवर सिंह इसमें है, एंड नामवर सिंह तो सबसे प्रमुख रहे, मतलब रामविलास शर्मा भी उसी श्रेणी के ही हैं। प्रकाश चंद्र गुप्त जो हैं ये प्रारंभिक रहे हैं, हालांकि इनसे पहले शिवदान सिंह चौहान को भी हम मानते हैं कि उनसे शुरुआत हो गई थी, लेकिन यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि प्रकाश चंद्र गुप्त भी जो है आपके मार्क्सवादी समीक्षक हैं या प्रगतिवादी भी आप इनको कह सकते हैं। नंद दुलारे वाजपेयी, इन्हें सौष्ठववादी समीक्षक कहा जाता है, देखना सौष्ठववादी या स्वच्छंदतावादी कुछ भी आप इनको कह सकते हैं।
सौष्ठववादी या स्वच्छंदतावादी समीक्षक नंद दुलारे वाजपेयी, ये नाम आपको याद रख लेना है। आलोचना के मान किसकी कृति है? तो ये शिवदान सिंह चौहान की रचना रही है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना, देखना यहाँ से प्रश्न आपको जरूर पूछा जा सकता है, चाहे वो अमृत राय हो, नामवर सिंह हो, मुक्तिबोध हो, सबकी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। एक बार इनकी समीक्षात्मक कृतियों को आप जरूर देखें। कौन सी रचना आत्मकथा नहीं है? तो ये अर्धनारीश्वर जो यहाँ पर है देखना, ये क्या है? ये उपन्यास है। अब ये किसका उपन्यास है, ये कब लिखा गया था और इस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था, ये आप एक बार जरूर देखिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रचना रही है देखना अर्धनारीश्वर। और अर्धनारीश्वर से शीर्षक से I think किसी ने निबंध भी लिखा है, अगर वो भी लिखा है तो वो भी आपने मुझे बताना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर आता है देखना, मुर्दैया के आत्मकथाकार कौन हैं? तो यहाँ पर आपको याद रखना है मुर्दैया जो थी ये तुलसीराम की आत्मकथा रही है। इसके अलावा मणिकर्णिका शीर्षक से भी इनकी एक आत्मकथा का एक भाग रहा है। मोहनदास नैमिष राय, इन्होंने लिखा था अपने अपने पिंजरे। ओम प्रकाश वाल्मीकि जूठन। मोहनदास नैमिष राय ने सबसे पहले दलित आत्मकथा लिखी थी। देखना जितने भी यहाँ पर ये नाम हैं ये सारे क्या हैं, दलित लेखक हैं और आत्मकथाएं इन्होंने लिखी हैं, ठीक है। ओम प्रकाश वाल्मीकि जूठन, सुशीला टाक भौरे शिकंजे का दर्द इन्होंने लिखा था। यहाँ पर यह कह रहा है कि कौन सा दलित आत्मकथा लेखक नहीं है, तो डॉक्टर धर्मवीर। बहुत सारे लोगों ने धर्मवीर किया, देखना वो धर्मवीर भारतीय है, लेकिन ये डॉक्टर धर्मवीर है। इन्होंने मेरी पत्नी और भेड़िया शीर्षक से लिखा था। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है धर्मवीर का, इसको याद रख लेना है आपने। तुलसीराम की आपको याद रखना है, माता प्रसाद की थी जो आपकी बहुत महत्वपूर्ण कृति है देखना, झोंपड़ी से राजभवन ये वाली। एंड शिवराज सिंह बेचैन, इन्होंने लिखा था मेरे बचपन मेरे कंधों पर, ठीक है, उसको आपने याद रख लेना है। एंड इसके अलावा यहाँ पर सभी दलित आत्मकथा लेखक हैं, तो ये बिल्कुल सही बात है, इसको आप याद रखें। एंड कथा शेष में किसकी जीवनी है, तो कथा शेष में जो जीवनी बताई गई है ये अमृतलाल नागर की जीवनी बताई गई है। अमृतलाल नागर की जीवनियाँ देखना बहुत सारे लोगों ने लिखी हैं, कुमुद नागर ने भी लिखी थी वटवृक्ष की छाया में, उसको भी आपने याद रख लेना है, कई बार यहाँ से भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। प्रेमचंद की तीन लोगों ने जीवनियाँ लिखी हैं जो बहुत फेमस हुई हैं, जो इनकी पत्नी ने लिखी थी, उनके बेटे ने और मदन गोपाल ने। तो इनकी पत्नी ने प्रेमचंद घर में लिखा था एंड जो जो इनके बेटे रहे अमृत राय, उन्होंने क्या लिखा था, उन्होंने लिखा था कलम का सिपाही, जबकि जो मदन गोपाल थे इन्होंने कलम का मजदूर शीर्षक से प्रेमचंद की जीवनी को लिखा था। अज्ञेय की जीवनी शिखर से सागर तक लिखी थी, ये बात भी आपको याद रख लेनी है। एंड राहुल सांकृत्यायन, ये ये आप मुझे बताइए कि कौन सा था, ठीक है, अभी मैं भी उसको रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, तो आप एक बार इसको देख लीजिए। सरयू पार की यात्रा पुस्तक किसकी है, तो यहाँ पर आपको सिंपल सा ध्यान रखना है, सरयू पार की जो यात्रा रही है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की यात्रा वृतांत रहा है और भारतेंदु हरिश्चंद्र से ही हम क्या मानते हैं कि यात्रा साहित्य की शुरुआत इनसे ही हुई थी, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन ने यात्रा वृतांत बहुत सारे लिखे हैं, देखना तिब्बत की यात्रा से लेकर के चीन की यात्रा तक आप सारा कुछ उसमें लिख सकते हैं कि चीन में कम्यून था, घुमक्कड़ शास्त्र भी इसने लिखा, चीन में क्या देखा शीर्षक से इसने लिखा था, तो एक बार आप इसको भी देखें। सत्यदेव परिव्राजक, इसने भी एक ही रचना लिखी थी। सेठ गोविंद दास की भी बड़ी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, उनको आप एक बार जरूर देखना। एक बूंद सहसा उछली के रचनाकार कौन है, तो ये अज्ञेय की यात्रा वृत्तांत ही रहा। एंड दूसरी चीज़ आपको याद रखना कि अज्ञेय ने एक भाग और भी लिखा था उसका, वो कौन सा था, वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसको भी आप एक बार जरूर देखिए। मोहन राकेश, आखिरी चट्टान तक, निर्मल वर्मा, चीड़ों पर चांदनी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रसिद्ध हिंदी लेखक यशपाल सिंह हिमाचल, जो यशपाल थे ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थे? तो ये हमीरपुर जिले से। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, रिपीट भी हुआ है। पशु पक्षियों, अच्छा एक चीज़ और है, हिमाचल से संबंधित कौन कौन से प्रसिद्ध लेखक रहे ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपको डेफिनेटली एक रहता ही रहता है। देखना जब भी आप एचपी से रिलेटेड कोई भी परीक्षा देते हैं तो यहाँ से प्रश्न आपको जरूर मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पशु पक्षियों से संबंधित महादेवी वर्मा की कौन सी रचना है? तो ये थी मेरा परिवार, ठीक है, इंपॉर्टेंट कृति है, देखना इसको आपने जरूर याद रख लेना है। पथ के साथ ही जो इनके उस समय के लेखक रहे उनको ध्यान में रखते हुए, मतलब उनके साथ जो भी इनका टाइम रहा उसको इन्होंने चित्रित किया हुआ है, जो साथी लेखक रहे हैं, ठीक है। अतीत के चलते चलचित्र और श्रृंखला की कड़ियाँ, ये भी इनकी इंपॉर्टेंट कृतियाँ हैं, इनके बारे में भी आपको जरूर याद रखना कि महादेवी की ही रचनाएं रही हैं। समय का पाँव, ये रेखा चित्र है, देखना याद रखना है समय का पाँव। नेक्स्ट आता है तीसरा सप्तक के लेखक कौन है? तो जितने भी ये रचनाकार हैं सारे के सारे क्या हैं, तीसरे सप्तक के ही अंतर्गत आते हैं। यहाँ से भी जरूर प्रश्न पूछा जाता देखना, तार सप्तक जो आया 1943 में उसका प्रकाशन किसने करवाया, ये वाला प्रश्न भी आपको याद जरूर होना चाहिए कि तार सप्तक का संपादक किसने किया, संपादन किया था इसका अज्ञेय ने, ठीक है। एंड कितने सप्तक रहे, चार सप्तक रहे, उनका प्रकाशन वर्ष भी आपको पता होना चाहिए, तो ये चीज़ याद रख लेनी है आपको। जैसे तार सप्तक के अंतर्गत आते हैं अज्ञेय, रामविलास शर्मा एंड गिरिजा कुमार माथुर, मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन वगैरह वगैरह, ये आपके तार सप्तक के अंतर्गत आने वाले जो प्रसिद्ध लेखक रहे हैं। दूसरे सप्तक के अंतर्गत भवानी प्रसाद मिश्र और शमशेर बहादुर सिंह एंड शकुंतला माथुर, हरिनारायण घनश्याम व्यास ये आते हैं। जैसे रघुवीर सहाय हो जाएगा, धर्मवीर भारती हो जाएगा, नरेश मेहता हो जाएगा, ये दूसरे सप्तक के अंतर्गत आपको आएंगे। तीसरे सप्तक में आपको सर विश्वनाथ सक्सेना हो गया, कीर्ति चौधरी हो गया, केदारनाथ सिंह हो गया, है ना, एंड जो आपका विजयदेव नारायण शाही हो गया, प्रयाग नारायण त्रिपाठी हो गया, है ना, एंड कुंवर नारायण बहुत इंपॉर्टेंट नाम है जो तीसरा सप्तक के अंतर्गत आता है, तो ये नाम आपको जरूर याद रख लेने हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बता रहे हैं कि सही क्रम कौन सा था, जो भी छायावाद के चार स्तंभ हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था देखना, ये प्रसाद पंथ निराला, बहुत सारे लोगों ने इस वाले को ठीक किया है लेकिन ये गलत है। प्रसाद के बाद कौन आएगा, निराला आएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है देखना, प्रसाद निराला पंत महादेवी वर्मा, ये बोलने के लिए हमें ठीक लगता है कि प्रसाद पंत निराला महादेवी वर्मा, ठीक है। प्रसाद अठारह सौ नवासी, जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला थे अठारह सौ संतानवे, सुमित्रा नंदन पंत उन्नीस सौ एंड उन्नीस सौ सात में महादेवी वर्मा, इस तरीके से याद रख लेना है। प्रसादकृत जो उर्वशी का रूप क्या था, तो ये था चंपू काव्य, मतलब गद्य और पद्य में इसको मिश्रित रूप से लिखा गया था। उन्नीस सौ नौ की ये कृति रही है, इसको भी आपने जरूर याद रख लेना है।
नेक्स्ट आता है आधुनिक युग का तुलसी किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना ये, आधुनिक युग का तुलसी मैथिली शरण गुप्त को कहा जाता है और इन्हें आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सामंजस्यवादी कवि भी कहा था। इन्हें दद्दा के उपनाम से भी जाना जाता है। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है इन्होंने मधुप उपनाम से जो बांग्ला की बांग्ला भाषा की कविताएं लिखी थी। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है कि जो ब्रज भाषा की रचना इनकी रही है वो रसिकेंद्र नाम से इन्होंने लिखी थी। ये वाला प्रश्न भी इनके बारे में इंपॉर्टेंट है। इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं वो आपको याद रख लेनी है, चाहे वो साकेत हो, चाहे वो यशोधरा हो, चाहे द्वापर हो, चाहे आपका जयद्रथ वध हो, भारत भारती हो, रंग में भंग हो, ठीक है, उनको आपने एक बार ज़रूर याद रखना है। पंचवटी इनकी इंपॉर्टेंट है देखना, वहाँ से भी आपको प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। यशोधरा की पंक्तियाँ पूछी जाती हैं, सखी वे मुझसे कहकर जाते वाली, इसको भी याद रखिए आप, है ना। एंड साथ ही साथ नागार्जुन ये आधुनिक युग के कबीर हैं, हरिऔध जो आधुनिक युग का तुलसी कहा जाता है, ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। केदारनाथ अग्रवाल, इन्हें प्रगतिवादी पंथ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर प्रिय प्रवास में किसकी कथा है, तो ये हम सब लोग जानते हैं, इसमें श्री कृष्ण की कथा है। श्री कृष्ण के बचपन से लेकर के मथुरा जो गमन तक की कथा इसमें बताई गई है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको ये ध्यान रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है प्रिय प्रवास, जिसका अन्य नाम है ब्रजांगना विलाप, ठीक है, जो इसका दूसरा नाम रहा ब्रजांगना विलाप। इसमें जो माँ यशोदा और राधा दोनों का विरह इसमें बताया गया है, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, है ना। और प्रिय प्रवास से ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि प्रिय प्रवास में कितने सर्ग हैं, तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए। और प्रिय प्रवास की शुरुआत कहाँ से हुई थी, ये लास्ट टाइम प्रश्न पूछा गया था, तो आपने ये भी बताना है कि प्रिय प्रवास की शुरुआत जो है दिन के किस समय से मानी जाती है, सुबह से मानी जाती है, दोपहर से मानी जाती है, शाम से मानी जाती है या रात्रि से मानी जाती है, तो ये आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पर किस छायावादी कवि को विद्रोह का कवि कहा जाता है, तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ओज औदात्य और विद्रोह का कवि, इसके अलावा तृप्ति का कवि, है ना, व्यस्क श्रृंगारिक कुंठा का कवि भी इसे ही कहा जाता है। ये चीज़ भी आपको जरूर याद रख लेनी है निराला से, जिन्हें छायावाद का रुद्र भी कहा जाता है, ठीक है, छायावाद का महेश भी आप इसको कह सकते हैं। ब्रह्मा की अगर बात करें, छायावाद के ब्रह्मा कौन रहे हैं, तो ये जयशंकर प्रसाद रहे हैं। विष्णु अगर है तो वो आपका पंत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, परशुराम की प्रतीक्षा किसकी रचना है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि ये दिनकर की रचना रही है, जिसमें भारत चीन युद्ध की जो बात कही गई है इसके ऊपर इसको लिखा गया है, ठीक है, याद रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है देखना परशुराम की प्रतीक्षा, उन्नीस सौ तिरसठ की यह रचना रही है। एंड 1961 में दिनकर की कौन सी प्रसिद्ध कृति रही है ये आप बता सकते हैं साथ में, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है देखना। आगे आगे की बहुत सारी रचनाएं हैं, कितनी नावों में कितनी बार हो गया, आंगन के पार द्वार हो गया, ठीक है, एंड हरी घास पर क्षण भर, चिंता, इत्यलम वगैरह वगैरह, बहुत ही महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं हैं, उनको भी जरूर याद रख लेना है। रघुवीर सहाय, सीढ़ियों पर धूप में, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, आत्महत्या के विरुद्ध वगैरह वगैरह, ये इनकी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। भवानी प्रसाद मिश्र, सतपुड़ा के जंगल, बड़ी प्रसिद्ध इनकी कविता रही है, उसको भी आप एक बार जरूर याद रखें। हालांकि गीत फरोश नाम से इसकी एक और रचना भी रही है, उसको भी आपने जरूर देखना है। भवानी प्रसाद मिश्र, इन्हें सहजता का कवि भी कहा जाता है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। साथ ही साथ याद रखना है इन्हें कविता का गांधी भी कहा जाता है, लेकिन ये स्वयं को गांधी का बेटा मानते थे। और कविता का गांधी किसने कहा था, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप एक बार जरूर देखिए। नदी के द्वीप सांप कविता किसकी है? तो ये अज्ञेय की कविता है। सांप इनकी छोटी कविता है, देखना लघु कविता, जो इनकी व्यंग्यात्मक कविताओं में भी शुमार रही है, ठीक है, ये याद रख लेना है आपको। एंड साथ ही साथ मुक्तिबोध की तीन प्रसिद्ध कविताएं, लंबी कविता इसमें अंधेरे में थी, एंड ब्रह्म राक्षस भूल गलती, ये भी आपको याद रख लेनी है। एंड साथ ही साथ निराला की बहुत सारी कविताएं हैं, उनको भी आप एक बार ज़रूर देखें, चाहे सरोज स्मृति हो, राम की शक्ति पूजा हो, जूही की कली हो, ठीक है, यहाँ से ज़रूर प्रश्न पूछे जाएंगे। भिक्षुक इनकी एक कविता है, तोड़ती पत्थर कविता है, ठीक है, कुकुरमुत्ता वगैरह वगैरह, वहाँ से याद रखिए। बादल राग शीर्षक से भी लिखा था, तो सारे का सारा आपको थोड़ा बहुत याद ज़रूर रख लेना है, ठीक है। नागार्जुन, नागार्जुन की भी कालिदास, मेघदूत वगैरह जो हैं ये इनकी रचनाएं रही हैं, है ना, उसको आप एक बार ज़रूर देखें। पहली दंतुरित मुस्कान एक इनकी कविता आती है, वो भी महत्वपूर्ण है, वहाँ से भी कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं। देखना नागार्जुन के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत जाना है पढ़ के, इन्हें नुक्कड़ कविता का कवि भी कहा जाता है। हर एक छाती में आत्मा अधीरा है पंक्ति किस कवि की है? तो ये मुक्तिबोध की पंक्ति है, ठीक है। मुझे भ्रम होता है कि हर एक पत्थर में चमकता हीरा है, इस तरीके से ये पंक्तियाँ देखनी इनकी याद रखना है आपको। पंक्तियाँ इन सब की याद रखनी है आपको, जो भी यहाँ पर महत्वपूर्ण राइटर्स हैं आधुनिक काल के, उनकी पंक्तियाँ, चाहे वो छायावाद के चार कवि हों प्रसिद्ध, उनकी पंक्तियाँ भी पूछी जाती है। मैथिली शरण गुप्त की पंक्तियाँ पूछी जाती है, भारतेंदु की पंक्तियाँ पूछी जाती हैं, फिर आपके जो अज्ञेय दिनकर जो भी यहाँ पर रखे हैं, इन सब की पंक्तियाँ आपको थोड़ी थोड़ी याद रखनी है। युगधारा काव्य संग्रह किसका है? तो ये नागार्जुन का प्रथम काव्य संग्रह है, देखना, इसके बारे में आप एक बार जरूर पढ़ें। इसके अलावा यहाँ पर जो आपके अन्य नाम हैं, देखिए केदारनाथ अग्रवाल हो गया, केदारनाथ सिंह हो गया, त्रिलोचन हो गया, इनकी रचनाएं इंपॉर्टेंट है, देखना, उनको एक बार आप जरूर देखिए, वहाँ से भी प्रश्न आपको हो सकता है पूछे जाएं। दिनमान पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ है? तो ये हुआ है दिल्ली से, ये द से दिल्ली, द से दिनमान, यही आपको याद भी रखना है। पत्रिकाओं से भी प्रश्न आपको जरूर पूछते हैं, तो मुख्य मुख्य जो पत्रिकाएं हैं, खासकर जो आधुनिक युगीन पत्रिकाएं रहीं, उनको याद रख लेना है। भारतेंदु युग की पत्रिकाएं जरूर पूछी जाती हैं, उनको आप एक बार ज़रूर देखें, वहाँ से भी रहता है। जो प्रारंभिक जो आपकी पत्रिकाएं थी, वहाँ से भी आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जो 1826 के आसपास की रही हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आता है प्रगतिशील लेखक संघ। तो प्रगतिशील लेखक संघ से या तो ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि इसके अध्यक्ष कौन थे, या फिर आपको ये प्रश्न पूछा जाता है कि प्रथम अधिवेशन कहाँ पर हुआ था, तो ये लखनऊ में हुआ था। कब हुआ था? 1936 में हुआ था, हुआ था। किसकी अध्यक्षता में? मुंशी प्रेमचंद की अध्यक्षता में। और दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है कि 1936, ठीक है, ये इसके अध्यक्ष मुंशी प्रेमचंद। ओके, महेंद्र कुमारी किस महिला लेखिका का वास्तविक नाम था? तो ये थी मन्नू भंडारी, इसको आपने याद रख लेना है, मन्नू भंडारी, ठीक है। ये किस नाम से जानी जाती थी? महेंद्र कुमारी के। चांद पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ये थी महादेवी वर्मा, दुलारेलाल भार्गव। इन सब ने देखना बहुत ही महत्वपूर्ण, ये आपकी पत्रिकाओं का संपादन किया है। एंड चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी से तो लास्ट टाइम प्रश्न भी पूछा गया था, तो उन्होंने कौन सी पत्रिका का संपादन किया है, ये सब आपको पता होना चाहिए। इसको आप लोग जो है अगर कमेंट सेक्शन में नहीं भी बताना है तो एटलीस्ट आप खुद से याद रख लीजिए कि कौन कौन सी हैं, एक बार बुक को जरूर देख लेना। शौक सुराही किसकी रचना है? तो ये अमृता प्रीतम का ये साक्षात्कारात्मक रचना रही है, इसको आप एक बार ज़रूर देखें। चंद्रकिरण सोनरेक्सा, ये भी एक इंपॉर्टेंट नाम है देखना, इसकी जो रचनाएं हैं कुछ एक कृतियाँ इसकी इंपॉर्टेंट है, उनको आपने एक बार ज़रूर देखना है। आत्मकथा शीर्षक से इनकी आत्मकथा को पढ़ लेना आपने कि किस नाम से रही है। एंड कृष्णा सोबती, कृष्णा सोबती के चाहे उपन्यास हो चाहे कहानियाँ हो, इसमें आपको एक बार ज़रूर देखना है। कृष्णा सोबती ने हमशक्ल शीर्षक से अपना संस्मरणात्मक एक रचना लिखी है, उसको भी याद रखें आप, ठीक है। पुष्पा भारती, ये इतना ज़्यादा ज़रूरी वैसे नाम नहीं है। एक साहित्यिक की डायरी किसकी रचना है? तो ये मुक्तिबोध की रचना रही है, एक साहित्यिक की डायरी, ठीक है। इन सबने डायरी शैली में अपनी अपनी रचनाएं लिखी हैं, देखना। राजेंद्र अवस्थी, ये इंपॉर्टेंट नाम है, इसकी डायरी को आपने ज़रूर याद रख लेना है, है ना, जो सैलानी की डायरी शीर्षक से लिखा था। बाकियों ने अगर लिखा होगा तो ठीक है, नहीं लिखा होगा तो आपको उतने ज़्यादा ज़रूरी वो नहीं है, पर इन्होंने लिखा तो है, ठीक है, देखना है आपको वो भी। शेष स्मृतियाँ नामक गद्य काव्य के लेखक कौन है? तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि रघुवीर सिंह, रघुवीर सिंह की ये रचना रही। किस प्रकार की रचना देखना, गद्य काव्यात्मक कृति रही है, ठीक है, याद रखना है इस चीज़ को भी। तूफानों के बीच किस विधा की रचना है? तो ये रिपोर्ताज है, और किसका रिपोर्ताज है? ये है रांगेय राघव का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना ये नाम, रांगेय राघव का रिपोर्ताज, ठीक है। यहाँ से आपको जरूर प्रश्न पूछा जाता है, इसको याद रख लेना है आपको। नेक्स्ट आता है भारतेंदु मंडल का कवि कौन सा नहीं है? तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, ठीक है, सॉरी कवि है पूछा गया है यहाँ पर, जो भारतेंदु मंडल के अंतर्गत आता है। तो भारतेंदु के मंडल के अंतर्गत देखिए ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है देखना पेपर में। जैसे भारतेंदु हरिश्चंद्र हो गया, उसके बाद आपका बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन आ जाता है, फिर आपका ठाकुर जगमोहन सिंह हो जाएगा, प्रताप नारायण मिश्र हो जाएगा, राधा कृष्ण दास हो जाएगा, राधाचरण गोस्वामी वगैरह वगैरह, बालकृष्ण भट्ट भी इसमें आ जाएगा, ठीक है। तो ये नाम आपको यहाँ पर याद रखना है कि भारतेंदु मंडल के अंतर्गत ये नाम हो जाएंगे। साकेत का रचना वर्ष क्या था? तो ये 1931 की रचना है, इसको आपने याद रख लेना। 1914 में जो लिखी गई थी वो थी प्रिय प्रवास, जो प्रारंभिक रचना रही है। 1936 और उन्नीस सौ बावन ये वर्ष भी महत्वपूर्ण है, इन वर्षों में कौन कौन सी रचनाएं रची हैं मैथिली शरण गुप्त ने, वो आपने एक बार जरूर देखना है, यहाँ से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। कामायनी का अंतिम सर्ग का नाम क्या था? तो कामायनी के सर्गों को याद रखने की सिंपल सी ट्रिक मैंने आपको पहले भी बताई थी, शायद अभी एक बार फिर से देख लेते हैं। जैसे बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या, ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का, दर्शन को रहस्य में आया आनंद। तो इस तरीके से आखिरी जो सर्ग है वो कौन सा था? वो था आनंद सर्ग। इसको रखिए आप याद, ये भी है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। और पहला जो इसमें था चिंता, जैसे बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, पहली वाली पंक्ति ये है। तो इसमें क्या क्या है? चिंता के आशा, पहला चिंता, दूसरा आशा, तीसरा श्रद्धा, चौथा काम।
ठीक है, बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम। फिर दूसरी लाइन है, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या। तो वासना, लज्जा, कर्म, ईर्ष्या, ठीक है। ईड़ा को आया स्वप्न, तो आपको सिंपली याद रखना है कि ईड़ा और स्वप्न जो है उसके बाद के हैं। ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का, तो संघर्ष और निर्वेद, दर्शन, रहस्य और आनंद, इस तरीके से ये टोटल कितने हो जाएंगे आपके, पंद्रह के पंद्रह सर्ग हो जाएंगे। और इनका क्रम भी कई बार अगर आपको पूछ लिया जाए तो ऐसे ही आप इसको याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके जो हंड्रेड क्वेश्चन है देखना वो हो जाते हैं समाप्त। और इससे पहले जो मैंने आपको पहले कहा था कि मैं चलते चलते आपको लास्ट में दिखा दूंगा कि आप जो हैं एक बारी इन प्रश्नों को देख लें जो हिमाचल प्रदेश के जीके से संबंधित रखे गए थे। तो स्पीति नस्ल के घोड़ों को बचाने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने कहां पर फार्म की स्थापना की है, तो ये था लड़ी। एंड शिमला में वायरस जो सॉरी वाइस रीगल लॉज बनाने का विचार किस वायसराय को आया, तो ये था लॉर्ड लिटन। हिमाचल प्रदेश क्षेत्र और भाषा पुस्तक किसकी है, तो यहाँ से ऐसा प्रश्न आपको जरूर आता है देखना जो आ, बुक्स बुक के रिगार्डिंग, तो जितने भी लेखक रहे हैं हिमाचल प्रदेश के एक बार आप उनके जरूर देखें। वाई एस परमार। बंदर घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, तो ये चंबा रहेगा। एंड आम्रपाली और मल्लिका की किस्में किसकी हैं, तो ये आम की किस्में हैं। बुराहा नृत्य जो है आपका सिरमौर में है। एंड हिमालय का अजंता किस मठ को कहा जाता है, तो ये ताबो को कहा जाता है, इसको भी आप याद रखें। विचित्र नाटक आत्मकथा गुरु गोविंद सिंह की रहेगी। एंड जो आपका स्पीति नदी सतलुज नदी में कहाँ पर मिलती है, तो ये खाब के खाब नामक स्थल पर मिलती है। 2021 में चंबा रुमाल के संरक्षण के लिए पद्मश्री पुरस्कार ललिता देवी को दिया गया था। एंड सारी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लगता है, तो ये कुल्लू है। बालासुंदरी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, तो ये सिरमौर। बजौरा का महादेव मंदिर जो है किस शैली में है, शिखर शैली में बना है। हार क्या है, तो ये विवाह है। एंड डुडरा कवार और सांगला के बीच कौन सी झील स्थित है, तो ये थी ब्राडोसर। जाट जनजाति, या कई जगह इसको जड़ जनजाति के नाम से भी हम देखते हैं, देखना जड़ भी कई बार लिखा होता है, जड़ जाति, तो आपको याद रखना है कि ये चंबा से संबंधित है। सुकेती किसकी सहायक नदी है, तो ये ब्यास नदी की जो सहायक नदी है। हिमाचल प्रदेश पर सात हज़ार चित्र बनाने वाले जो निकोलस रोरिक थे वो किस देश से संबंधित, तो ये रशिया के थे। डॉक्टर हरलीन कौर को दादा साहब फाल्के नारी शक्ति आइकन अवार्ड से नवाजा गया, उनका संबंध हिमाचल प्रदेश के किस जिले से था, यह था सिरमौर जिले से। हिमाचल प्रदेश में दूसरा रेशम बीज उत्पादन केंद्र कहाँ पर खोला गया है, यह थुनाग में है। एंड थुनाग जो आपका सिराज। मटो घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, लाहौल स्पीति। दुधोन हिमनद ये था आपका कुल्लू। एंड जोगनी जो झरना है ये मनाली। नीलकंठ झील कहाँ पर है, ये रहेगी लाहौल स्पीति। और लास्ट में आपका धौला सिद्ध जल विद्युत परियोजना किस जिले में है, ये है हमीरपुर। तो ये थे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, इनको मैंने जल्दी जल्दी आपको बता दिया देखना, बाकी आपने खुद से इनको बना लेना है। एचपीजी के वैसे बहुत सारी चीज़ें वास्ट हैं इसमें, तो एक एकदम से आप इसको ऐसे ही याद रख सकते हैं। बाकी तो आपने क्लासेस वगैरह लगाई होंगी ऑलरेडी, तो आप वहाँ से भी इसको इसको देख सकते हैं। और ये टेस्ट हमने लिया था देखना अपना मॉक टेस्ट, ये लाइव क्लासेस के स्टूडेंट्स के साथ, तो छब्बीस जुलाई को हुआ था। एंड इसमें सिर्फ थर्टी लोगों ने ये अटैम्प्ट किया था। चलिए कोई बात नहीं, जितने भी लोगों ने दिया I hope कि वो लोग भी ये वाला वीडियो देख रहे होंगे। और जो भी साहित्य से संबंधित जो भी प्रश्न में आपकी क्वेरीज थी या कुछ भी चीज़ें हैं, लगभग लगभग मैंने बताने की कोशिश की है। कहीं अगर ऊपर नीचे मुझसे कुछ चीज़ें हो गई होंगी तो आप उनको जो है एक बार कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं, ताकि हर एक स्टूडेंट तक जो है सही तरीके से सही नॉलेज भी पहुंच सके। एंड I hope कि आप लोगों को ये प्रयास ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इस तरीके का बेहतर कंटेंट हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया।